सो गाइज यह है हमारा आप शम्भू का मंदिर काफी प्रसिद मंदिर है यह तो चलो अंदर चलते हैं हेलो गाइज वेल्कम बैक टो ओन माई चैनल सोच के बाग में आपका बहुत बहुत स्वागत है हाज हम आये थे आप शम्भू मंदिर जो की काफी फैमस और पॉपलर मंदिर है श्रदलू काफी संक्या से यहां पर बोले नात की दर्शन करने आते हैं शिवरात्री के टाइम पर इस टाइम यहां पर में आया था इस समय अभी यहां पर बंद रखा है इनने तो हम जानी आप देख पा रहे हूंगे यह है दूसरा गेट एंट्री कबर यह वाला भी बंद है अब कहां से जाएं हमें समझ नहीं आ रही तो वह है नीचे आप शम्भू का मंदिर वह देखिए फूलों का धेर लगा हुआ है यहां पर शो गाइस काफी मिनते करके मैं अंदर आया चलो चलते हैं आगे सबसे पहले तो यह है सबसे पहला इंट्रंस गेट तो चली आगे चलते हैं तो यह है यहां का कुछ इस प्रकार का व्यू एंड यह आया बर्गत का पेड क्योंकि आई शनिवार है और शनिवार के दिन साक्षा शनिदेव महराज बर्गत के पेड के र दिदेव महराज तो चलिए अंदर के बर चलते हैं तो देखिए काफी मनमोखग दृष्ष्य है यहां का जया भोले नाद की तो देखिए यहां पे बड़ी से निशानी है तो यहां पे आगे हमारे शिवलिंग चोटा सा शिवलिंग यहां पे बहुत सारी तो यहां पे हमारी सरस्वती माता एंड नंदी महराज एंड गनपती बपा यहां पे भी बहुत सारे दिवी देवता हैं अभी इनने कपड़ा डाल रखा है तो इस कारण हम देखनी पा रहे हैं क्योंकि हर जगा कपड़े लगे हुए हैं तो इस कारण साफ नहीं दिख रहा है जिस टाइम फंक्शन वगेरा होता है कोई उसी टाइम पे यह खुला रखते हैं बस यहां पे हमारे शानी देव माराज जी हैं यहां पे आगे हमारे तिनसी माता तो हर जगा दे सकते हैं आप कपड़े से ढखा हुआ हैं तो चलो चलते हैं आगे की ओर इस मंदिर को भी लॉक लगा हुआ है तो यह जिस टाइम फंक्शन वगेरा होते हैं उसी टाइम पे खुलते हैं यह तो ऐसे आप शम्भू मंदर य यहां का तो आप शम्भू मंदिर इस जगा का नाम है सोची आज ही इतनी सजावट होती है जब कोई फंक्षन वगरा होता है शिवरात्री जैसे की तो तब कितनी सारी भीड होती है यहां पर कितनी सारी सजावट होती है देखने को मिलती है अब हम अलविदा कर रहे है आप शम्भू मंदिर को चलो चलते हैं अब कहीं जाएंगे कोई और डेस्टनी पर तो चलो चलते हैं